हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी हमेशा की तरह बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, ghutno ka dard हो या फिर पिंडलियों का दर्द हो, सर दर्द हो या कमर का दर्द हो या फिर कंधों का दर्द हो, कई बार दर्द इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि बर्दाश्त से बाहर हो जाता है। बहुत सारे लोगों को दर्द की वजह से कई बार रात को नींद भी नहीं आती है। कई बार पैरों में क्रैम्प्स आते हैं और ये जब अचानक क्रैम्प्स पैरों पर आते हैं तो बहुत तेज़ दर्द होता है, जो कई बार बिल्कुल बर्दाश्त भी नहीं होता। दवाइयाँ खा के भी हम कई बार बहुत परेशान हो जाते हैं और धीरे धीरे करके दवाइयाँ भी अपना असर करना बंद कर देती हैं। लेकिन कुछ ऐसे देसी नेचुरल तरीके भी हैं जिनका इस्तेमाल करके आप अपने घुटनों के शरीर के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। अगर आपको भी लगता है कि अब आपके घुटनों का दर्द कभी ठीक नहीं हो सकता तो आपको ये देसी रेमेडी एक बार ज़रूर ट्राई करनी चाहिए। तो वीडियो ज़रा से भी पसंद आए तो लाइक करने के साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसे शेयर करिएगा, ताकि इस तरीके की समस्या जिसको भी हो उनके ये वीडियो काम आ सके। तो चलिए शुरू करते हैं इस देसी रेमेडी को। तो इसके लिए सबसे पहले आपको कोई भी एक बर्तन लेना है और हमारे घर में मौजूद जो धनिया के पत्ते होते हैं वो आपको ले लेने हैं। इनका काम सिर्फ खाने के स्वाद को बढ़ाना नहीं होता, बल्कि हमारे देश में इनको औषधि की तरह भी इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका इस्तेमाल आपको करना है अपने शरीर के दर्द को ख़त्म करने के लिए। तो थोड़ा सा धनिया पत्ती लेकर आपको एक बर्तन में रख लेना है और बढ़िया से इसे पेस्ट बना लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों इसको आप पेस्ट बनाने के लिए मिक्सी में भी ग्राइंड कर सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में हमें नहीं चाहिए, तो हम इसे थोड़ा सा ही इस तरीके से कूट के बारीक पेस्ट बना लेंगे। जो लोग अपने घुटनों के दर्द से परेशान हैं, कमर के दर्द से परेशान हैं, कंधों के दर्द से परेशान हैं, या फिर अचानक रात को सोते सोते पैरों में क्रैम्प्स आते हैं, अचानक नस चढ़ जाती है पैरों में और बहुत तेज़ दर्द होता है जो कई बार बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होता, तो उन सभी लोगों को ये रेमेडी, ये देसी तरीका ज़रूर से आजमाना चाहिए, क्योंकि ये एक ऐसा देसी नेचुरल तरीका है जिसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है। ये आपके शरीर को हर तरीके से फ़ायदा ही पहुंचाएगा। इसके बाद आपको लेना है यहाँ पे लोहे का तवा। एक बात का ध्यान रखिएगा, आपको यहाँ पे लोहे का ही बर्तन लेना है। कोई लोहे की कढ़ाई ले लीजिए या फिर लोहे का तवा ले लीजिए। लोहे का तवा हर किसी के घर में अवेलेबल होता है तो आपको ईजिली मिल जाएगा। नॉनस्टिक तवे का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि हमें यहाँ पे नेचुरल तरीकों का यूज़ करना है। तो लोहे में काफ़ी सारे ऐसे गुण होते हैं जो हमारे दर्द को कम कर सकते हैं। इसके बाद आपको लेना है थोड़ा सा नमक, हल्दी और यहाँ पर हमने जो धनिया पत्ती का पेस्ट तैयार किया था, उसके अलावा आपको लेना है यहाँ पे काले तिल। ये सभी चीज़ें दर्द को ख़त्म करने के लिए बहुत ही ज़्यादा कारगर होती हैं। साथ ही आपको लेना है थोड़ा सा यहाँ पे सरसों का तेल, या फिर आप इसकी जगह पे नारियल का तेल भी ले सकते हैं या फिर तिल का तेल भी ले सकते हैं। इन सारी चीज़ों को एक बार बढ़िया से आपको मिला लेना है। इसके बाद इनको आपको गैस पे थोड़ा सा पकाना है जब तक कि इनका कलर चेंज ना हो जाए और एक बहुत अच्छी सी खुशबू जब तक इसमें से ना निकलने लगे।
जब ये अच्छे से इसका कलर चेंज हो जाएगा उस टाइम पर आपको गैस की फ्लेम को बंद कर देना है। मैंने यहाँ पे बहुत थोड़ा सा बनाया है क्योंकि मुझे सिर्फ आपको इस वीडियो में दिखाना था। जब ये बढ़िया से गर्म हो जाएगा तो इसका कलर बिल्कुल चेंज हो जाएगा। यहाँ पर ये हल्का सा आपको ग्रीन कलर का मिलेगा। इसके बाद ये जब गुनगुना रहेगा तब इसका आपको इस्तेमाल करना है। यहाँ पर मैं आपको इस देसी रेमेडी को बनाने का तरीका बता चुकी हूँ। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको इसका इस्तेमाल करना किस तरीके से है। तो बहुत सारे लोगों के जब घुटनों में दर्द होता है तो ज़्यादातर लोग इस तरीके से घुटनों के रगड़ कर मालिश करते हैं, जिससे कि उनका दर्द और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। शरीर के जिस भी हिस्से में आपको दर्द हो, एक बात का ध्यान हमेशा रखिएगा कि कभी भी ज़्यादा प्रेशर से उस पार्ट पर कभी भी मसाज नहीं करनी चाहिए। हमेशा आपको दर्द वाली जगह पे बहुत ही हल्के हाथों से मसाज करनी चाहिए। और अगर आपके घुटनों में काफ़ी सालों से दर्द है या फिर कुछ महीनों से दर्द होना शुरू हुआ है, घुटने अगर आप इस तरीके से सीधा नहीं रख सकते हैं, दर्द होता है, तो आप अपने घुटनों के नीचे कोई मोटा कपड़ा रख लीजिए, जिससे कि आपके घुटनों को सपोर्ट मिलेगा, सहारा मिलेगा और आपके घुटनों में ज़्यादा दर्द भी नहीं होगा और आप बिना किसी की सहायता के आराम से इसकी मसाज भी कर पाएंगे। ये मसाज आप आराम से बेड पे बैठे-बैठे भी कर सकते हैं। इसके लिए आपको ज़मीन पे बैठने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। जिस तरीके से आपको इस वीडियो में दिखाया जा रहा है बिल्कुल उसी तरीके से आपको मसाज करनी है। जब आप घुटनों में दर्द वाली जगह पे इस तरीके से हल्की-हल्की मसाज देते हैं तो यहाँ पर इसका ब्लड सर्कुलेशन बहुत जल्दी से एक्टिवेट होता है, जिससे कि आपकी सूजन भी कम होती है और आपके घुटनों के दर्द में भी आपको आराम मिलता है। कम से कम आपको पाँच से दस मिनट डेली तीन बार इसे ज़रूर करना चाहिए, जिससे कि आपका दर्द बहुत जल्दी से ख़त्म होने लगता है। इसके बाद जिन लोगों की पिंडलियों में इस तरीके से नीचे की तरफ दर्द होता है, एड़ियों में या फिर पिंडलियों में, तो ये काम उन लोगों को ज़रूर करना चाहिए। ख़ास तौर पे बहुत सारे लोगों को जब दर्द होता है, कई बार सुबह के टाइम उनकी एड़ियों में बहुत दर्द होने लगता है, ज़मीन पर पैर रखते ही बहुत ज़्यादा उनको तेज़ दर्द महसूस होता है। तो बहुत सारे लोग ना एड़ियाँ दबाते हैं, जिससे कि उनका दर्द उस टाइम तो थोड़ा सा कम हो जाता है, क्योंकि जब इनको दबाया जाता है तो यहाँ पर दबाने के बाद बहुत अच्छा लगता है, लेकिन उसके बाद दर्द और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पर आप इस तरीके से मसाज करिए पैरों के तलवे में और यहाँ पर जहाँ आपको दर्द होता है एड़ियों में इस तरीके से। कभी भी आपको ना एड़ियों को दबाना नहीं चाहिए, इससे आपका दर्द बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। बेशक आपको उस टाइम रिलीफ लगता है, लेकिन इससे आपका दर्द और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो यहाँ पे आपको हमेशा हल्के हल्के हाथों से तेल की मसाज करनी चाहिए। और बहुत सारे लोगों में ऐसी समस्या होती है कि रात के टाइम सोते वक्त अक्सर उन्हें पैरों में क्रैम्प्स आते हैं। अचानक से लगता है पैरों में सोते सोते नस चढ़ गई है और बहुत ज़ोर से दर्द होता है। तो उन सभी लोगों को यही तेल से मसाज करनी चाहिए, जिससे कि उनके क्रैम्प्स आना धीरे धीरे कम हो जाएंगे। अगले तरीके में लेना है आपको एक बड़ा बर्तन, जिसके अंदर आपके दोनों पैर आराम से आ सके।
इसके बाद आपको लेना है गर्म पानी। पानी उतना ही गर्म कीजिएगा जितना कि आप गर्म सहन कर सकते हैं। इसके बाद आपको लेना है कपड़े धोने का ब्रश, ये सभी के घर में अवेलेबल होता है। यहाँ पर आपको लेना है नमक। तो नमक यहाँ पे आप नॉर्मल जो खाने में यूज़ करते हैं वो भी ले सकते हैं, या फिर इसकी जगह पे जो काला नमक होता है उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। ये आपको बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाता है। जिन लोगों के पैरों में स्वेलिंग होती है, दर्द होता है या फिर किसी तरीके का कोई इन्फेक्शन होता है, तो यहाँ पर उन सभी लोगों के लिए ये वाला तरीका बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद रहेगा। ख़ास तौर पे दोस्तों जब आप गर्म पानी में इस तरीके से पैर डालते हैं ना तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है और एक बहुत ही अच्छा रिलीफ, आराम मिलता है। और यहाँ पर जब कपड़े धोने का जो ब्रश होता है ना, इसकी जो तारें होती हैं, जब इसे हम अपने पैरों के तलवे के नीचे रखते हैं तो हमारे पैरों के नीचे जो एक्यूप्रेशर पॉइंट्स हैं वो बहुत अच्छे तरीके से प्रेस होते हैं। यहाँ पर मेरे पास एक ही ब्रश है, अगर आपके पास दो हो तो आप अलग अलग पैरों के नीचे इसे रख के अपने एक्यूप्रेशर पॉइंट्स को बहुत ही आसानी से एक्टिवेट कर सकते हैं, जिससे कि आपके शरीर से जुड़े जितने भी दर्द हैं, चाहे आपको कंधे में दर्द होता है, हाथों में दर्द होता है, कमर में, सर दर्द, पैरों में दर्द, घुटनों में दर्द, इन सभी दर्द के लिए ये एक्यूप्रेशर पॉइंट प्रेस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कई बार आपने देखा होगा बहुत सारे लोग जो हैं ऐसी चप्पलें लेते हैं जिसमें कि छोटी-छोटी तारें बनी होती हैं और उनको कई बार घास पे चलने के लिए भी बोला होता है, जिससे कि पैरों से जुड़े हुए जो एक्यूप्रेशर पॉइंट्स हैं वो बहुत ही आसानी से एक्टिवेट हो जाते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप इस वीडियो को अभी इस वक्त दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा, क्योंकि आपके कमेंट्स का रहता है हमें बेसब्री से इंतज़ार। अपने नाम के साथ साथ अपने शहर का नाम भी ज़रूर कमेंट करिएगा। तो जाते जाते दोस्तों अगर आपको वीडियो ज़रा से भी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को ज़रूर से शेयर करिएगा, ताकि इस वीडियो का फ़ायदा बाकी लोग भी उठा सकें और उन्हें भी अपने दर्द में आराम मिल सके।
उम्मीद करती हूँ कि हमेशा की तरह आपको ये सारी टिप्स पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो रोज़ की तरह एक लाइक ज़रूर से करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा और साथ ही साथ चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलती हूँ आपसे एक ऐसे ही नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें। हर हर महादेव।